जय गुरुदेव। आइए भक्तजनों, आज आपको बाबा जी की एक बहुत ही प्रशंसनीय बात बताती हूँ। एक भक्त हुआ करते थे जो कि बहुत ही आध्यात्मिक प्रवृत्ति के थे और बचपन से ही अपने माता-पिता के साथ उन्हें आदत थी कि वो जिस भी शहर में जाते घूमने के लिए तो वहाँ पे वो ज़रूर किसी ना किसी मंदिर के दर्शन करते, वहाँ कौन से इष्ट माने जाते हैं, वहाँ के कौन से देवता प्रसिद्ध हैं, ये सब उनके परिवार का एक चलन था। और वहाँ जाकर वो एक दिन पूरा उस मंदिर को समर्पित करते और उसमें जो भी अनुष्ठान हो रहे होते, यज्ञ, कीर्तन, भजन, उसमें शामिल हो जाते और इससे उन्हें बहुत ही अच्छा, मतलब उन्हें अच्छा लगता, उन्हें शांति मिलती और वो नई नई चीज़ें सीखते। तो ऐसे ही चलते चलते जब ये बालक बड़े हुए तो इन्होंने भी अपने परिवार के साथ इस प्रथा को कायम रखा। ऐसे हर मंदिरों के दर्शन करना, उनके बारे में जानकारी एकत्रित करना, उनका एक तरह से उनकी हॉबी बन गया, उनका शौक बन गया। और फिर नंबर आया कैंची धाम का। कहते हैं जब वो अपने परिवार के साथ कैंची धाम पहुँचे तो वहाँ वो रुके और रुकने के बाद उन्होंने कैंची धाम के अंदर जो जो मंदिर हैं सबके दर्शन किए, उनमें पूजा पाठ करी, बैठ के सब कुछ किया। और फिर वो समय आया जब उनको बाबा जी से मिलने का सौभाग्य प्राप्त हुआ। बाबा जी अपने तखत पर वैसे ही लेटे हुए थे जैसे वो हमेशा मिलते थे, कंबल ओढ़े हुए, भक्तों की बातें सुनते हुए, प्रसाद देते हुए, हंसते हुए। तो जब इनके इनकी बारी आई तो इन्होंने भगवान जी से, मतलब सॉरी, बाबा जी से एक ही प्रश्न किया कि बाबा जी, मैं लगभग देश के हर मंदिर अब घूम चुका हूँ बचपन से आज तक, और जहाँ भी मैं गया हूँ वहाँ बड़े बड़े अनुष्ठान होते हैं, यज्ञ होते हैं, कीर्तन होते हैं, जप होते हैं, बड़ा मतलब एक माहौल सा बन जाता है। लेकिन आपके यहाँ बहुत शांति है, आपके यहाँ ऐसा क्यों नहीं होता? ये मेरा प्रश्न है। क्या इस मंदिर को उन अनुष्ठानों की ज़रूरत नहीं? <laughs> तो बाबा जी हंसने लगे और उनके जो भक्त जो उनके साथ रहते थे, उनके शिष्य, वो भी हंसने लगे। बाबा जी ने कहा, बालक तुम्हारा प्रश्न गलत नहीं है, बहुत अच्छा प्रश्न किया तुमने, लेकिन मैं नहीं विश्वास करता हूँ इन सब चीज़ों पे, है ना। मैं मेरे को नहीं लगता कि मैं तुम्हें कोई भी ऐसा ज्ञान दूंगा जिस जो ज्ञान तुम्हें नहीं होगा पहले से, या मैं मैं नहीं चाहता कि मैं तुम्हारे ऊपर कोई भी अपनी बात को ज़बरदस्ती थोपूं कि तुम ऐसा करो, तुम उसे मानो, तुम ऐसा ही करो जीवन में, उससे तुम बाध्य हो जाओगे।
बिल्कुल नहीं। मैं तो सिर्फ ये कहता हूँ कि राम नाम जपो। मैं तुमसे ये भी नहीं कहता रामचरितमानस पढ़ो, गीता पढ़ो, बड़े बड़े ग्रंथ पढ़ो, नहीं देता मैं ये सब ज्ञान, क्योंकि उसको पढ़ना और उसको समझना ये तो बहुत ही कठिन कार्य है। पढ़ना आसान है, लेकिन उसको पढ़ना, उसको समझना, उसको अपने ध्यान में ले आना, उसकी एक एक पंक्ति, एक एक शब्द को अपने जीवन में अपना लेना, उसके हिसाब से अपना व्यवहार करना, ये तो आम आदमी से हो ही नहीं पाएगा। इसलिए मैं कहता हूँ कि सबसे सरल विधि चुनो, बस राम नाम का जप करो। जहाँ तुमने राम नाम का जप कर लिया, और अगर तुम जप भी नहीं कर पा रहे तो सिर्फ राम बोल दो दिन में एक बार, तुम्हारे कष्ट, तुम्हारी प्रॉब्लम सब वहीं सॉल्व हो जाएगी। ये बहुत चमत्कारी नाम है, ये बहुत पावरफुल नाम है, और इसी को मैं हमेशा लोगों से कहता हूँ कि करो। बाकी मैं किसी को रोकता नहीं हूँ। यहाँ आश्रम में लोग आते हैं, भगवानों के आगे बैठ के पूजा पाठ करते हैं, मैंने कभी किसी को रोका नहीं है, लेकिन मेरी अपनी कुछ सोच है। तो देखा भक्तों, कैसे नीम करोली बाबा जी राम नाम को लेकर कितने पॉजिटिव थे। तो ऐसे ही अब आपको आगे बताती हूँ कि हनुमान चालीसा को इतना महत्व क्यों मिला। आज शनिवार है तो हमें हम प्रभु हनुमान जी को जपते हैं, उनकी पूजा करते हैं। तो क्या हम जानते हैं कि हनुमान चालीसा इतनी प्रसिद्ध हुई क्यों? तो ध्यान से सुनिएगा कि कलयुग में भगवान श्री राम भक्त हनुमान ऐसे साक्षात और जागृत देव हैं जो थोड़ी सी पूजा से जल्दी प्रसन्न होकर अपने भक्तों के कष्टों का निवारण करते हैं। हनुमान जी की उपासना से सुख, शांति, आरोग्य एवं लाभ की प्राप्ति होती है। नकारात्मक शक्तियां भी हनुमान जी के भक्तों को परेशान नहीं करती। हनुमान जी की महिमा और भक्त हितकारी स्वभाव को देखते हुए तुलसीदास जी ने हनुमान जी को प्रसन्न करने के लिए हनुमान चालीसा की रचना की थी। इस चालीसा का नियमित या मंगलवार शनिवार को पाठ करने से बहुत से चमत्कारिक लाभ मिलते हैं। मंगल, शनि एवं पितृ दोषों से मुक्ति के लिए भी हनुमान चालीसा का पाठ लाभकारी है। हनुमान चालीसा संत गोस्वामी तुलसीदास की एक अविश्वसनीय कृति है, जो किंवदंती है कि उन्होंने पवित्र मंत्र की रचना तब की थी। चालीसा का अर्थ है चालीस, और इसलिए हनुमान चालीसा में भगवान की स्तुति के लगभग चालीस श्लोक हैं। ऐसा माना जाता है कि यदि पूर्ण भक्ति के साथ दिव्य पाठ का पाठ किया जाए तो चालीसा के घटकों से आपके जीवन में शांति होती है।
मांगलिक लोग हनुमान चालीसा का पाठ भी कर सकते हैं, क्योंकि इसकी दिव्य शक्तियाँ मंगल दोष को ठीक कर देती हैं। हनुमान चालीसा के एक से एक बड़े लाभ हैं, जिनमें जीवन में शक्ति, साहस, सफलता, समृद्धि शामिल है। हनुमान चालीसा का पाठ करने से नकारात्मक ऊर्जा और आत्माएँ भी दूर हो जाती हैं। हनुमान चालीसा को बुरे कर्मों को दूर करने के लिए गाया जाता है। यह भी कहा जाता है कि हनुमान चालीसा का पाठ शनि देव को प्रभावित करने का सबसे अच्छा तरीका है। इसी के साथ आज का प्रसंग यहीं समाप्त करती हूँ। जय मेरे गुरुदेव, जय श्री हनुमान जी, जय सीताराम।
Ram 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 Ram.